मात्र एक खुराक खा लो, बूढ़ा आदमी भी चार चार जवान औरतों का पानी झाड़ देगा, फिर भी वीर्य नहीं झड़ेगा। अगर आपके हथियार में जोश नहीं आता, आपकी मर्दाना ताकत कमज़ोर हो चुकी है, आपकी संभोग करने की टाइमिंग बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, बीबी के पास जाते ही डिस्चार्ज हो जाते हो, आपके हथियार में ज़रा सा भी जोश नहीं बचा, दम नहीं बचा, आपके अंदर हमेशा कमज़ोरी सुस्ती बनी रहती है, थोड़ा सा काम करने पर ज़्यादा थकान आ जाती है और आपकी संभोग करने की टाइमिंग मात्र पाँच से दस मिनट है या कई सारे लोगों का तो तीन से चार धक्के मारते ही वीर्य निकल जाता है और कई सारे लोगों का तो डालने से पहले ही या डालते ही वीर्य झड़ जाता है। यह आपके वीर्य को बिल्कुल गोंद की तरह गाढ़ा कर देगा। Welcome दोस्तों, आपका हमारे नए वीडियो में स्वागत है। फ्रेंड, अगर आपकी संभोग करने की टाइमिंग कम है या आपकी मर्दाना ताकत कमज़ोर है, आपके अंदर सही तरीके से जोश नहीं आता, जोश की कमी है, आपके शरीर में सुस्ती है, थकान है, थोड़ा सा काम करने पर शरीर में ज़्यादा थकान आती है, आपके जोड़ों में, हड्डियों में हमेशा दर्द बना रहता है, शरीर में सुस्ती रहती है, क्योंकि आपने बचपन में गलतियां की हैं जिसकी वजह से आज आपके मर्दाना ताकत भी कमज़ोर है, आपकी शारीरिक ताकत कमज़ोर है, आपका खाया पिया आपके शरीर में नहीं लगता। तो चलिए फ्रेंड्स, इस अद्भुत औषधि के बारे में जानें जो आपकी समस्या का समाधान है। तो चलिए इस औषधि के बारे में जानें। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो ध्यान से देख लो और पहचान लो इस अद्भुत औषधि को। इस अद्भुत औषधि को सबसे पहले आपको लेना है kali mirch और टमाटर और हल्दी। पहली चीज़ आपको टमाटर, दूसरी चीज़ चाहिए आपको kali mirch. आप अच्छी तरीके से ध्यान से देख लो और पहचान लो। और तीसरी चीज़ चाहिए आपको हल्दी। तो आपको टमाटर, kali mirch और हल्दी आसानी से आपके घर में, किचन रूम में आसानी से आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको एक टमाटर लेना है। आपको एक खड़ा टमाटर, उसे अच्छी तरीके से धो लें, पका हुआ टमाटर लें।
और उसमें आपको लेना है haldi और kali mirch. haldi पीसी हुई haldi का पाउडर और आपको इस kali mirch का पाउडर दोनों अच्छी तरीके से पीस कर कूट कर इसका तैयार कर लें। आपको टमाटर को बीच में से कुछ इस प्रकार से काट दें। काटने के बाद उस पर आधा चम्मच की मात्रा में haldi का पाउडर और आधा चम्मच की मात्रा में kali mirch का पाउडर उस कटे ऊपर जहां से आप काटे हैं वहीं पर रखें और उसे मिक्स करके आप इस टमाटर को चबा चबा कर खा जाएं। मात्र आपको दिन में एक बार, 24 घंटे में मात्र एक बार इसका सेवन कर लें। आपके शरीर में जोश बना रहेगा, थकान आएगी नहीं। मात्र अगर आप इसका 14 दिनों तक लगातार सेवन कर लेते हैं तो आपके अंदर जोश आएगी, फुर्ती आएगी, आपकी कमजोरी हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी, आपका हथियार में ताकत आ जाएगी और आपकी मर्दाना ताकत बढ़ जाएगी। यह आपके शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद औषधि है और इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। यह बिल्कुल नेचुरल ayurvedic aushadhi है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह छोटी सी जानकारी पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों रिलेटिव में शेयर करें ताकि उनको भी लाभ मिल सके। यह कमाल की ayurvedic aushadhi बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है और इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। यह बिल्कुल नेचुरल है, आपके घर के सामान से बनाई गई औषधि। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।